Hello everyone, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज का हमारा वीडियो लेक्चर किस बारे में है? तो आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में? आज हम पढ़ेंगे NationalJudicialDataGrid के बारे में। ये NationalJudicialDataGrid क्यों है, हम इसको अभी क्यों पढ़ रहे हैं, ये तो पहले से एग्जिस्ट कर रहा है, तो अभी इसमें ऐसी क्या रिसेंट डेवलपमेंट हुई। और इसको शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि ये जो NationalJudicialDataGrid है, जो कि सुनने में ऐसा लग रहा है कि हमारे लॉ फ्रेटर्निटी से रिलेटेड है, ये सिर्फ हमारे लॉ फ्रेटर्निटी के इंडिविजुअल को बेनिफिट नहीं कर रहा है, ये इन जनरल जो हमारी सोसाइटी एट लार्ज है उसको हिट कर रहा है। ये हमारे सभी के सभी सिटीजन्स के लिए बेनिफिशियल है, तो इसीलिए इसको जान लेना और इसको पढ़ लेना जरूरी है। और इसके साथ ही साथ अगर हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से देखें तो ये टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, आज हम उसकी लाइव वेबसाइट को भी देखेंगे, यानी कि जो उसकी लाइव वेबसाइट है उसको भी जाके हम स्टडी करेंगे कि उसमें से हम डेटा को कैसे रिट्रीव कर सकते हैं। तो आज के वीडियो लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। वीडियो लेक्चर को आगे बढ़ाने से पहले मैं ये बता दूं कि आज मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है, तो अगर आपको मेरी शक्ल देख के ऐसा लगे कि ये मेरी शक्ल उतरी हुई है, इसका मतलब ये है कि ये टॉपिक थोड़ा इंटरेस्टिंग नहीं होगा, तो ऐसा नहीं है। जितनी मेरी तबीयत डाउन है उससे बहुत ज्यादा हाई है इस टॉपिक की वैल्यू। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं what is NationalJudicialDataGrid. ठीक है सर, समझ गए। और इसको हम शॉर्ट टर्म में कैसे बोलते हैं? NJDG, यानी कि आगे इस लेक्चर में या आगे आप वेबसाइट में भी कभी जाएंगे तो NJDG के नाम से एड्रेस किया जाए, इसका मतलब वो रिफर कर रहा है किसको? NationalJudicialDataGrid को। ठीक है सर, तो सबसे पहले तो यही जान लेते हैं कि हम इसको अभी क्यों पढ़ रहे हैं। सर जब ये पहले से एग्जिस्ट कर रहा है, आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो इसको ऑलरेडी जानते होंगे, तो हम इसको अभी पढ़ने की क्या जरूरत हो गई? इसको पढ़ने की अभी जरूरत इसलिए हुई क्योंकि रिसेंटली, इसको पढ़ते हैं, रिसेंटली SupremeCourt ने जो उसका डेटा है उसको इंटीग्रेट किया है किसके साथ? NationalJudicialDataGrid के साथ। जैसे कि हम यहां पे देख सकते हैं 21 सितंबर 2022 की ये न्यूज है, इसमें क्या लिखा हुआ है? SupremeCourt to be included in the NationalJudicialDataGrid ecourts app, जिसमें कि उसके सारे Judgement जो हैं वो फ्रीली अवेलेबल होंगे। ये है 2022 की। और 14 सितंबर 2023 की क्या news I? SupremeCourt integrated into NationalJudicialDataGrid, यानी कि 14 सितंबर 2023 को, यानी कि बहुत ही रिसेंटली बीते हुए कुछ 5 दिनों में हमारा जो SupremeCourt है उसने NationalJudicialDataGrid के साथ अपने डेटा को क्लब कर दिया, यानी कि अब SupremeCourt का डेटा भी जो है वो अवेलेबल होगा कहां पे? NationalJudicialDataGrid की वेबसाइट पे। ठीक है सर, हम ये समझ गए।
इस पर्टिकुलर स्टेप को प्रेस किया किसने? बहुत सारे इंडिविजुअल्स ने। अगर आप गूगल करके देखेंगे तो बहुत सारे इंडिविजुअल्स ने एंड CJI ने खुद इस स्टेप को हिस्टोरिक बताया और इसको प्रेज किया। यानी कि ये न्यूज में क्यों है ये तो हम समझ गए, और अभी रिसेंट डेवलपमेंट है ये भी हम समझ गए। अब जरा समझने की कोशिश करते हैं कि NationalJudicialDataGrid असल में है क्या। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। तो what is national judicial data grid, जैसा कि मैंने कहा था NJDG, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, हम इसको चार पॉइंट में समझने की कोशिश करेंगे। पहला पॉइंट क्या है, ये क्या है, एक रेपोजिटरी है। अब सर ये रेपोजिटरी क्या होता है? रेपोजिटरी का मतलब है जहां पे डेटा का कलेक्शन हो। हम इसको आम भाषा में समझने की कोशिश करेंगे, इसमें एज सच कोई डेफिनेशन नहीं पूछने वाला है आपसे। तो ये एक रेपोजिटरी है। रेपोजिटरी किस चीज की है? It is N NJDG is a repository of data relating to Indian judiciary, यानी कि इंडियन जुडिशरी से रिलेटेड, यानी कि कोर्ट से रिलेटेड जो भी जजमेंट्स आ रहे हैं, जो केस के अपडेट्स हैं, जो पेंडेंसी ऑफ केसेस है, उससे रिलेटेड सारे डेटास का एक कॉमन वेबसाइट में क्या है, आपका रेपोजिटरी है। ठीक है सर। अब ये रेपोजिटरी क्या चीजों को इंक्लूड करता है? तो ये तीन चीजों को इंक्लूड करता है। कौन कौन सी है वो तीन चीजें? Point number two, three and four. क्या कहता है? यानी कि ये डील करता है इंस्टीट्यूटेड। इंस्टीट्यूटेड का मतलब क्या है? उस डेटा को कवर कर रहा है जो फ्रेशली इंस्टीट्यूटेड केसेस हैं। इसका मतलब जो डेटा अभी फ्रेशली इंस्टीट्यूट हुआ है, यानी कि जो केसेस अभी फ्रेशली इंस्टीट्यूट हुए हैं कोर्ट्स में, उस डेटा को ये कवर करता है। उसके साथ साथ और क्या डेटा है इसमें? उसके साथ ही साथ जो भी पेंडिंग केसेस हैं, जैसा कि हम सब जानते हैं pendency of cases is a big issue in the country, तो वो जो पेंडिंग केसेस हैं इस वक्त सभी कोर्ट्स में, उस डेटा को भी ये क्या करता है, कवर करता है। और उसके साथ ही साथ डिस्पोज्ड ऑफ केस, यानी कि जो केस डिस्पोज हो चुके हैं, जो इस वक्त कोर्ट में एग्जिस्ट नहीं कर रहे हैं, उसका भी एक पूरा डेटा नंबर्स के साथ हमारी इस वेबसाइट पे अवेलेबल है। तो अगर हम बात करें NJDG की, यानी कि NationalJudicialDataGrid की, तो ये कौन सी स्कीम के अंडर है? ecourts स्कीम के अंडर है। जैसा कि आपको पता होगा इस पर्टिकुलर स्कीम के अंडर में कोर्ट्स को इलेक्ट्रीफाई किया गया। इसका मतलब क्या हुआ? इलेक्ट्रीफाई से मेरा मतलब है कि कोर्ट्स में वर्चुअल कोर्ट रूम का प्रोसेस किया गया, जजमेंट्स को ऑनलाइन अवेलेबल कराया गया, मल्टीपल लैंग्वेजेस में अवेलेबल कराया गया। इसके लिए हम एक स्पेसिफिक लेक्चर बनाएंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे ई कोर्ट स्कीम के बारे में। फिलहाल NJDG को कंटिन्यू हम करते हैं। ठीक है सर। तो हमने क्या समझा कि ये एक डेटा की रेपोजिटरी है जिसमें इंस्टीट्यूटेड केसेस जो कि फ्रेशली इंस्टीट्यूटेड है, पेंडिंग केसेस और डिस्पोज्ड ऑफ केसेस का डेटा हमें मिल जाएगा। ठीक है सर, समझ गए। अब एक नंबर को देखते हैं, ये नंबर क्या है? 18,735। ये क्या है सर? 18,735 डिस्ट्रिक्ट्स के डेटा इसके अंदर कवर्ड है, यानी कि उनके कोर्ट्स के डेटा यहाँ पे कवर्ड है। और उसके साथ ही साथ सबॉर्डिनेट कोर्ट और हाई कोर्ट्स का डेटा भी इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में ई कोर्ट प्रोजेक्ट के अंडर में, NationalJudicialDataGrid के अंडर में अवेलेबल है। ये नंबर हमें याद रखना चाहिए, ये हमें कहीं कोट करने के काम आ सकता है कि इस वक्त प्रेजेंटली कितने डिस्ट्रिक्ट कवर होते हैं इस पर्टिकुलर वेबसाइट के अंदर, 18,735, बिग नंबर इट इज. ठीक है सर, समझ गए।
और ये eighteen thousand seven hundred thirty five specifically district को डील नहीं कर रहा, मल्टीपल कोर्ट्स को डील कर रहा है, वरना आप लोग अभी आप बोलेंगे कि नहीं ये डिस्ट्रिक्ट कैसे हो गया। तो इसका मतलब ये है कि 18,735 डिस्ट्रिक्ट एंड मल्टीपल कोर्ट्स का नंबर है ये, जो इस वक्त डेटा अवेलेबल है इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे। ठीक है सर, अब हम देखते हैं इसके की हाईलाइट्स क्या हैं। अब भाई ये वेबसाइट है, हमने समझ गए कि ये एक वेबसाइट है जहाँ पे JudicialData अवेलेबल है। हम ये भी समझ गए कि इसके अंदर कौन कौन के कौन कौन से केसेस के एस्पेक्ट कवर हुए हैं, लेकिन इसके की हाईलाइटिंग पॉइंट्स क्या हैं। तो पहला हाईलाइटिंग पॉइंट ये है कि ऑलमोस्ट रियल टाइम डेटा इसमें आपको मिल जाएगा। अभी हम वेबसाइट को जब देखेंगे तो आपको देख के समझ में आएगा कि इसमें जो डेटा की अवेलेबिलिटी है वो ऑलमोस्ट रियल टाइम की डेटा है। ठीक है सर, और क्या है, इतना माइन्यूट लेवल का डेटा भी आपको इसमें मिल जाएगा, यानी कि तालुका लेवल तक का जो डेटा है वो भी आपको मिल जाएगा, जिसको हम कह सकते हैं ग्रैनुअल लेवल का डेटा अवेलेबल है इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे। यानी कि आप from the top most apex court के डेटा से लेके एक तालुका लेवल तक के डेटा को रिट्रीव यहां से कर सकते हैं। और उसके साथ साथ ये किसमें हेल्प करेगा, ये हेल्प करेगा एज अ मॉनिटरिंग टूल। क्यों क्यों हेल्प करेगा मॉनिटरिंग टूल में? आप जाके देख सकते हैं कि इस वक्त फ्रेशली इंस्टीट्यूटेड केस कितने आए, इस महीने में कितने केस इंस्टीट्यूट हुए और कितने डिस्पोज हुए। इसका मतलब ये हुआ कि इतना नंबर हमारा बीच का बच रहा है, यानी जुडिशरी को अपनी एफिशिएंसी इस जगह पे बढ़ानी है। क्रिमिनल में कितने केसेस सॉल्व हो रहे हैं, सिविल में कितने हो रहे हैं, हमारी कंट्री में कितने क्रिमिनल केसेस आए और कितने सिविल केसेस हमारे आए, तो वो देख के हमें आइडिया लग सकता है, हम एक ब्रीफ आइडिया बना सकते हैं। इसके साथ ही साथ हम क्या रिट्रीव कर सकते हैं, वहां से जजमेंट्स को रिट्रीव कर सकते हैं। तो इसीलिए इसका रेलेवेंस जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। अब हम बढ़ते हैं लाइव वेबसाइट की तरफ। तो अब हम देख रहे हैं किसको, NationalJudicialDataGrid की लाइव वेबसाइट को। इस वक्त आप देख सकते हैं क्रोम ब्राउजर पे मैंने इसकी लाइव वेबसाइट को खोल दिया। तो आप जैसे ही वेबसाइट को खोलेंगे, यहाँ आपको जैसे मैंने आपको बताया था क्या था, ये ऑलमोस्ट रियल टाइम डेटा है। ये देखिए यहाँ पे रिफ्रेश हो रहा है, ये तीन चीजें जो हैं ये रिफ्रेश हो रही है। क्या है ये, ये नंबर है किसका, सिविल केसेस का, यानी कि इस वक्त एक्चुअल में सिविल केसेस कितने हैं, क्रिमिनल केसेस कितने हैं और टोटल नंबर ऑफ केसेस कितने हैं। अब हम देखें पेंडिंग डैशबोर्ड को अगर हम खोलें तो पेंडिंग डैशबोर्ड को खोलते ही हमारे पास क्या आया, इस वक्त सिविल में ऑल ओवर कंट्री में कितने पेंडिंग केसेस हैं, इस नंबर को जरा देखने की कोशिश करते हैं। ये नंबर है आ, अगर हम यहां से देखें टेन थाउजेंड टेन लाख, यानी कि one crore ten lakh eighty thousand three hundred fifty pending civil cases हैं इस वक्त कंट्री में। क्रिमिनल केसेस को देखने की कोशिश करें, क्रिमिनल केसेस को आ, क्रिमिनल केसेस को एक बार आप देखिए, ये नंबर है three crore thirty three lakh sixty five thousand four hundred three criminal cases इस वक्त कंट्री में पेंडिंग है। ये हम किसके अंडर में देख रहे हैं, पेंडिंग डैशबोर्ड में। इसके साथ ही साथ टोटल नंबर ऑफ केसेस को देखें तो ये नंबर तो बहुत ही ज्यादा बड़ा हो जाता है। ये नंबर है four crore forty four lakh forty five thousand seven hundred fifty three, इतने नंबर ऑफ टोटल केसेस इस वक्त कंट्री में पेंडिंग है। ठीक है सर, हम समझ गए। ये है NJDG की वेबसाइट, जो कि अब जैसे मैंने आपको बताया था ये कौन से स्कीम के अंडर आती है, ecourts. तो अगर आप इसकी वेबसाइट देखेंगे तो लिखा हुआ है N J D G dot e courts dot government dot in. ठीक है सर, हम ये समझ गए। अब इसमें देखिए आपको डेटा बहुत अच्छी तरह से क्रिस्प तरीके क्रिस्प तरीके से और बहुत ही पाई चार्ट और इन्फोग्राफिक तरीके से आपको समझाया गया है। और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लेते हैं कि हम रह रहे हैं छत्तीसगढ़ में, तो हमने क्या किया, सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट किया। स्टेट है हमारा छत्तीसगढ़, ठीक है सर। उसके बाद हमने क्या देखा, अब हमारा डिस्ट्रिक्ट क्या है, हमने उसको सेलेक्ट किया। अब हमने डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट किया बिलासपुर। ये मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि Competition Community का जो हेड ऑफिस है, का जो मेन ऑफिस है, मैं जहां से आपसे कनेक्ट कर रहा हूं वो कहां पे है, वो है छत्तीसगढ़ बिलासपुर में मंगला चौक पे, ठीक है। तो इसीलिए हमने लिया। अब चलिए देखते हैं जरा, अब हमारे पास क्या आ गया, डेटा आ गया। कहाँ का, बिलासपुर का। कौन से स्टेट का, छत्तीसगढ़ का। देखें जरा भाई क्या कह रहा है ये। सिविल में अगर बात करें तो ये देखिए, ये केसेस का नंबर आ गया, थ्रू पाई चार्ट आ गया, ठीक है सर। अब और देखते हैं, इस पर्टिकुलर ग्राफ को देखते हैं। इसमें हमारी सिविल सूट कितनी है, 4000। मिसलिनियस सिविल केसेस कितने हैं, 2000। मैरिज पिटीशन कितनी है, 927। अदर ट्रिब्यूनल्स में कितने केसेस पेंडिंग हैं, 527। ये पेंडेंसी ऑफ केसेस को डील कर रहा है। तो इस तरीके से, और बिलासपुर का एक नंबर का ब्रीफ हमारे पास यहाँ सामने लिख के आ गया। Total civil pending cases in Chhattisgarh Bilaspur में कितने हैं, 13,171। Total criminal pending cases in Chhattisgarh Bilaspur कितने हैं, 36,953। और total pending cases in Chhattisgarh Bilaspur कितने हैं, 50,124। ठीक है सर। यानी कि हमने क्या समझा कि हमारे पास यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल तक के डेटा को हम रिट्रीव कर सकते हैं, तालुका लेवल तक के डेटा को भी हम यहाँ से रिट्रीव कर सकते हैं। और ये हमेशा देखिए आपको रिफ्रेश होता हुआ दिखेगा, ये रियल टाइम डेटा को अपडेट करता रहता है। ठीक है सर। अगर हम इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट पे जाएं तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है। यहाँ पे देखिए आपको सभी पर्टिकुलर स्टेट्स को लेके डेटा की समरी मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन अभी हम यहाँ पे इसलिए नहीं आए हैं कि हम इस डेटा को देखें, हम इसलिए आए हैं कि ये रिसेंटली न्यूज़ में क्यों आया। तो रिसेंटली ये न्यूज़ में आया क्योंकि SupremeCourt ने क्या किया, अपने डेटा को अलाइन कर दिया या अपने डेटा को ज्वाइन कर दिया किसके साथ, NationalJudicialDataGrid के साथ। तो आप जब हम होम पेज पे जाएंगे NationalJudicialDataGrid के, तो यहीं पे ऊपर क्या लिख के आ रहा है, SupremeCourt NJDC, ठीक है। अब हम जा रहे हैं SupremeCourt के, देखिए न्यू टैब ओपन हो गया और SupremeCourt का पूरा डेटा हमारे पास सामने आ गया। अब यहीं पे सबसे इंटरेस्टिंग चीज हमें दिख जाती है यहाँ पे। अब अगर आपको कभी देखना हो इससे पहले तो जरा तकलीफ होगी आपको पता करने में, लेकिन अब ये कितना आसान हो गया है पता करना। कोरम वाइज पेंडिंग केसेस, यानी थ्री जज बेंच में कितने पेंडिंग केसेस है, सिविल में 508, क्रिमिनल में 72, टोटल 580 केसेस। अब हम जिसकी बात करते हैं क्या, वो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के केसेस। अब देखिए जरा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के केसेस को जल्दी से समझने की कोशिश करते हैं। Quorum wise pending cases five जज बेंच, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में कितने केसेस पेंडिंग है, सिविल में 304, क्रिमिनल में 9, टोटल में 313। और क्या है, सेवन जज बेंच में भी कुछ केसेस पेंडिंग है, कितने, 20 सिविल में, एक क्रिमिनल में, टोटल 21। नाइन जज बेंच भी जो है उसमें भी 135 सिविल केसेस हैं और टोटल में 135 केसेस पेंडिंग बचे, यानी क्रिमिनल में इसमें नहीं और 11 जज बेंच में और मोर देन 11 जज बेंच में वो तो ऑब्वियसली अभी कोई ऐसा एज सच नहीं है हमारे पास केस अवेलेबल, तो इसमें नहीं है। लेकिन 9 जज बेंच में भी 135 सिविल केसेस इस वक्त SupremeCourt में पेंडिंग है। अब जैसे मान लेते हैं कि हमने 5 जज बेंच को देखा, अब 5 जज बेंच को मैंने क्लिक किया क्रिमिनल वाले को, अब यहाँ पे मेरे पास लिख के आ गया कि वो 5 केसेस कौन से हैं जो इस वक्त SupremeCourt में पेंडिंग है। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं Union of India versus Preeti Agarwal, CBI versus doctor R R Kishore. ये इस तरह का डिटेल डेटा हमारे पास इस वक्त इस वेबसाइट में अपलोडेड है और अवेलेबल है और इसको हम अच्छी तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। और इस तरह से जो नॉर्मल सिटीजन है वो भी देख सकता है कि इस वक्त SupremeCourt में क्या चल रहा है, कितनी पेंडेंसी ऑफ केसेस है और इस वक्त जो केसेस का फ्लो है वो कैसा चल रहा है। एक और बड़ा इंटरेस्टिंग पोर्शन है ये। अब यहां से देखिए हम कंपैरिजन कैसे कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं सर? लास्ट मंथ में कितने केस इंस्टीट्यूट हुए। अगर आपको पीपीटी याद हो तो मैंने आपको बात किया था कि वो किस बारे में बता रहा है, इंस्टीट्यूशन ऑफ केसेस के बारे में, और किस बारे में बता रहा है, डिस्पोजल ऑफ केसेस के बारे में, और क्या बता रहा है, पेंडेंसी ऑफ केसेस के बारे में। तो हम यहां बात करेंगे इंस्टीट्यूशन और डिस्पोजल ऑफ केसेस के बारे में। Instituted case last month in the Supreme Court civil matters को देखते हैं, वो है 3455। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आपको देखने में आसानी हो। ठीक है सर, तो हमने क्या देखा, हम इस वक्त यहां पे देख रहे हैं SupremeCourt में इंस्टीट्यूटेड केस लास्ट मंथ पे सिविल मैटर्स में वो है 3455। अगर डिस्पोजल कितना हुआ 3237, यानी कि जो इंस्टीट्यूशन ऑफ केसेस है उसका नंबर हायर है डिस्पोजल से, इसका मतलब SupremeCourt में इस वक्त पेंडेंसी अभी भी बढ़ रही है। इस तरह के डेटा को भी आप यहां से रिट्रीव कर सकते हैं। ठीक है सर, क्रिमिनल मैटर्स को देखा जाए तो 1957 criminal matters last month institute किए गए SupremeCourt में, और उसमें डिस्पोज कितने हुए हैं, उसमें से नहीं, मतलब टोटल डिस्पोजल क्या है लास्ट मंथ का 1814। इसका मतलब हम लोग पीछे चल रहे हैं। और उसमें देखिए परसेंटेज व्यू भी आपको दे दिया गया है। प्रेजेंट ईयर में अभी तक total number of cases Supreme Court में कितने इंस्टीट्यूट हुए हैं, 38,533 केसेस जो हैं इस प्रेजेंट ईयर में SupremeCourt में गए हैं, और इसमें से डिस्पोज कितने हुए हैं, इसमें से मेरा मतलब ये है कि टोटल केसेस इस ईयर में कितने डिस्पोज हुए हैं, इसका मतलब ये नहीं कि यही केसेस डिस्पोज हुए हैं, 36,893, यानी कि हमारा जो रेशियो चल रहा है वो 95% का चल रहा है। तो इस तरह से हम डेटा को क्या कर सकते हैं, NationalJudicialDataGrid की वेबसाइट पे जाके रिट्रीव कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं, इसके साथ ही साथ Judgement को भी रिट्रीव कर सकते हैं।
हम इस वीडियो के फॉलोअप में आने वाले कुछ वीडियोस में लेके आएंगे दो वीडियोस, एक होगा ई कोर्ट स्कीम के बारे में और दूसरा होगा NationalJudicialDataGrid की एक एनालिसिस का, यानी कि हम इस पूरे के पूरे वेबसाइट जो है हमारी उसका एक प्रॉपर एनालिसिस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे स्पेसिफिकली वेबसाइट को कि हम इसको और कैसे एफिशिएंटली यूज कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो लेक्चर यहीं पे एंड होता है। आई होप ये वीडियो लेक्चर ने आपको हेल्प किया हो समझने के लिए कि NationalJudicialDataGrid है क्या, वो कैसे हमारे लिए यूजफुल है। एंड आई होप इस वीडियो लेक्चर की हेल्प से आप इस मैसेज को और लोगों को पास कर पाएंगे और इस इंफॉर्मेशन को और लोगों तक स्प्रेड कर पाएंगे ताकि ये उनके भी इस्तेमाल में आ पाए और जो अवेयरनेस है आप उसको फैलाने में हेल्प कर पाएंगे। इस पर्टिकुलर NationalJudicialDataGrid के बारे में आपकी क्या ओपिनियन आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं और साथ ही साथ अगर आपका कोई सजेशन है तो वो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।